नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद ठाकुर और आप देख रहे हैं smart product cafe YouTube channel. दोस्तों, आज के समय में हर कोई अपनी सिक्योरिटी और सेफ्टी को लेकर काफ़ी जागरूक है, इसीलिए CCTV कैमरे की डिमांड दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। जहां एक समय ऐसा था कि CCTV camera केवल आपको बैंक और सोनार की दुकानों में मिला करते थे, वहीं आज के समय ये आपको हर जगह देखने को मिल जाते हैं। ऐसे में यदि आप अपने लिए एक best CCTV camera लेना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि CCTV camera कितने टाइप के होते हैं, कौन से टाइप का CCTV camera इंडोर के लिए अच्छा है, कौन से टाइप का CCTV camera आउटडोर के लिए अच्छा है, एक best CCTV camera लेने से पहले आपको किन किन important पॉइंट्स का ध्यान रखना चाहिए और कौन से ब्रांड का कौन सा मॉडल आपके लिए बेस्ट होगा, आज इस वीडियो में आपको इन सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। साथ ही साथ मैं आपको अपने recommended top 5 best CCTV camera 2023 in India के प्राइस, स्पेसिफिकेशन, फीचर और वारंटी के बारे में डिटेल में बताऊंगा, ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप अपने लिए एक best CCTV camera सेलेक्ट कर सकें। लेकिन दोस्तों, यदि चैनल पर नए हैं और मुझको पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, CCTV कैमरे की फुल फॉर्म होती है क्लोज सर्किट टेलीविजन, और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि CCTV कैमरे को Video surveillance, security और सेफ्टी के लिए यूज़ किया जाता है। ये आपकी गैर मौजूदगी में आपके घर में या फिर ऑफिस में रखे हुए सामान की निगरानी और सुरक्षा करते हैं और आप इनको अपने मोबाइल फ़ोन से कहीं से भी चेक कर सकते हैं। यानी कुल मिलाकर आप बिना टेंशन लिए अपने घर, फैमिली या फिर ऑफिस को सेफ रख सकते हैं। दोस्तों, अब सवाल ये आता है कि आप कैसे पता करें कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा CCTV camera बेस्ट है। दोस्तों, इसके लिए आपको अपनी रिक्वायरमेंट समझनी होगी कि आप CCTV camera कैसे यूज़ करना चाहते हैं, कहाँ इंस्टॉल करना चाहते हैं, यानी आप उसको इंडोर एक्टिविटी के लिए यूज़ करना चाहते हैं या फिर आउटडोर एक्टिविटी के लिए यूज़ करना चाहते हैं, आप वाइड एरिया कवर करना चाहते हैं या फिर कोई स्पेसिफिक जोन कवर करना चाहते हैं। सबसे पहले आप अपनी रिक्वायरमेंट समझिए और उसके हिसाब से बेस्ट टाइप ऑफ CCTV कैमरे को सेलेक्ट कीजिए। उसके लिए आपको types of CCTV कैमरे समझने होंगे। दोस्तों, मार्केट में आपको मेनली 4 टाइप के CCTV camera देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले आते हैं डोम कैमराज। दोस्तों, डोम कैमरा कुछ इस तरीके के होते हैं और इनको ये नाम इनकी शेप की वजह से मिला है। इनका सबसे बड़ा एडवांटेज होता है कि इनमें आपको 360 डिग्री व्यूइंग एंगल मिल जाता है, यानी आप इनकी हेल्प से हर डायरेक्शन में देख सकते हैं। साथ ही साथ ये कैमरा किस तरफ पॉइंट करता है ये देखना भी थोड़ा मुश्किल होता है, जिसकी वजह से चोरों के मन में डाउट क्रिएट होता है और वो इससे दूर ही रहते हैं। दोस्तों, इसके व्यूइंग एंगल की वजह से इसको तोड़ना या फिर बंद करना काफ़ी मुश्किल होता है। यूजेस की बात करें तो आप इसको इंडोर और आउटडोर दोनों ही सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं बुलेट कैमरास, जो कुछ इस तरीके के दिखाई देते हैं। ये सिलेंड्रिकल शेप के होते हैं और ये ऐसी जगह लगाए जाते हैं जहां पर आपको दूर तक यानी लॉन्ग डिस्टेंस में देखना है।
यानी यदि आप चाहते हैं कि आपकी इमेज क्वालिटी बेस्ट हो और आप दूर तक देख सकें तो ऐसे में बुलेट कैमरा बेस्ट होते हैं। साथ ही साथ ये दूर से दिख जाते हैं तो इसलिए इनका यूज़ चोरों को डराने के लिए भी किया जाता है ताकि वो आपके एरिया से दूर रहें। ये डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस होते हैं और ज़्यादातर आउटडोर एक्टिविटी के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसके बाद आते हैं C Mount CCTV camera. दोस्तों, C mount CCTV camera bullet कैमरे की तरह ही होते हैं, लेकिन इनके अंदर आपको डिटेचेबल लेंस का ऑप्शन मिल जाता है, यानी आप इनमें डिफरेंट डिफरेंट लेंस यूज़ कर सकते हैं और एक वाइड एरिया में लंबी दूरी तक देख सकते हैं। डिटेचेबल लेंस की वजह से इस कैमरे की पिक्चर क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी बेस्ट आती है, लेकिन ये थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं। ये भी डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस होते हैं और इनको भी मेनली आउटडोर एक्टिविटी के लिए यूज़ किया जाता है। इसके बाद आते हैं PTZ CCTV camera. दोस्तों, PTZ की फुल फॉर्म होती है पैन, टिल्ट और जूम। और जैसा कि आप इन कैमरे के नाम से ही पता कर सकते हैं कि इन कैमरे में आप लेफ्ट टू राइट मूव कर सकते हैं, अप एंड डाउन मूव कर सकते हैं और जूम भी कर सकते हैं। ये कैमरे सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए बेस्ट होते हैं और इनका यूज़ ऐसी जगह पर किया जाता है जहां पर एक डेडिकेटेड सिक्योरिटी टीम होती है और वो इन कैमरे की हेल्प से Video surveillance करती है। लेकिन इसी के साथ साथ आप इनको अपने घर में भी यूज़ कर सकते हैं, जहां पर आप अपने फ़ोन से एक वाइड एरिया को कवर कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये बात हुई PTZ CCTV कैमरे की। इनके अलावा आपको फीचर वाइज भी कई टाइप के CCTV camera मिल जाते हैं, जैसे day and night CCTV camera, infrared CCTV camera, network और IP CCTV camera, wireless CCTV camera और हाई डेफिनेशन CCTV camera. तो दोस्तों, अब आपको पता लग गया कि CCTV camera कितने टाइप के होते हैं। अब आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सही टाइप का CCTV camera सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यदि आपको कैमरे को इंडोर में यूज़ करना है तो डोम कैमरा सही रहेगा। यदि गेट की सिक्योरिटी के लिए यूज़ करना है तो बुलेट कैमरा या फिर सी टाइप कैमरा सही रहेगा। वहीं यदि आप एक बड़े एरिया को कवर करना चाहते हैं तो ऐसे में PTZ CCTV camera आपके लिए बेस्ट होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि एक best CCTV camera लेने से पहले आपको किन किन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का ध्यान रखना चाहिए। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है कैमरे का लेंस और रेजोल्यूशन। कैमरे का लेंस मिनिमम 2 मेगापिक्सल का होना चाहिए और उसमें फुल एचडी Resolution होना चाहिए ताकि आपको पिक्चर क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी बेस्ट मिले। इसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कैमरे की रेंज। आपको मिनिमम 20 टू 25 मीटर रेंज का CCTV camera सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको चेक करना है कैमरे की Storage फैसिलिटी। दोस्तों, कैमरे में एसडी कार्ड की Storage है या फिर ऑनलाइन क्लाउड Storage है। ऑनलाइन क्लाउड Storage के लिए आपको अलग से चार्ज देना होगा। Storage फैसिलिटी की वजह से आपके पास मिनिमम 15 डेज़ की रिकॉर्डिंग होनी चाहिए। इसके बाद आपको ध्यान रखना है कैमरे के Connectivity ऑप्शंस, यानी कैमरा वायर्ड है या फिर वायरलेस। दोस्तों, वायरलेस कैमरा के लिए आपको कंटिन्यू वाईफाई की ज़रूरत होती है, तो आप इसका ध्यान रखिएगा।
साथ ही साथ सीसीटीवी कैमरे को कंट्रोल करने के लिए यदि आपको ऐप कनेक्टिविटी मिलती है तो वो भी एक बेटर फीचर है, जिससे आप इजीली कैमरे को कंट्रोल कर सकते हैं। सीसीटीवी कैमरे के अंदर Night Vision का फीचर होना चाहिए। सीसीटीवी कैमरे में ह्यूमन डिटेक्शन और Motion Detection जैसे फीचर होने चाहिए, जिसकी हेल्प से यदि कैमरे के आसपास कोई मोशन होती है तो कैमरा उसको डिटेक्ट कर लेता है और आपको तुरंत नोटिफिकेशन भेजकर वीडियो को रिकॉर्ड कर लेता है, जो सिक्योरिटी के हिसाब से एक बेस्ट फीचर है। कैमरे के अंदर Build in alarm होना चाहिए ताकि वो इमरजेंसी में आपको अलार्म करके नोटिफाई कर सके। कैमरे के अंदर 2-way audio का ऑप्शन होना चाहिए। इस फीचर की हेल्प से आप कैमरे के पास खड़े व्यक्ति से बात कर सकते हैं या फिर उसे कोई इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। साथ ही साथ आपको इंस्टॉलेशन का भी ध्यान रखना है। दोस्तों, ज़्यादातर सीसीटीवी कैमरे में आपको इंस्टॉलेशन का चार्ज अलग से देना होगा। हालांकि यदि आप वायरलेस CCTV Camera लेते हैं तो आप उसको खुद भी इंस्टॉल कर सकते हैं, वो काफ़ी आसान है और वारंटी जितनी ज़्यादा मिले उतना आपके लिए अच्छा होगा। तो दोस्तों, एक best cctv camera लेने से पहले आपको इन सभी पॉइंट्स का ध्यान रखना है। अब बात करते हैं मेरे recommended top 5 best CCTV camera 2023 की। दोस्तों, एक बात क्लियर कर दूं कि इस लिस्ट में ये जो सीसीटीवी कैमरे हैं वो किसी भी ऑर्डर में सेट नहीं है। पांचों ही सीसीटीवी कैमरे काफ़ी अच्छे हैं, जो आपको अच्छा लगे आप उसको ले सकते हैं। तो इस लिस्ट में पाँचवें नंबर पर आता है Imou bullet outdoor security camera. Model number आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। इसका प्राइस है 3500 के आसपास और इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा कि इन सभी सीसीटीवी कैमरे के प्राइस चेंज होते रहते हैं, तो एग्जैक्ट प्राइस के लिए आप लिंक पर जाकर जरूर चेक कीजिएगा। इन सभी के लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। दोस्तों, ये CCTV camera एक बुलेट कैमरा है जिसको आप अपनी आउटडोर सिक्योरिटी के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको एक 2 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है जिससे आप फुल एचडी की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और इसकी पिक्चर क्वालिटी वाकई में काफ़ी अच्छी है। दोस्तों, इस सीसीटीवी कैमरे की खास बात है कि इसमें आपको IP67 की रेटिंग मिल जाती है, जिसकी वजह से ये कैमरा ऑल वेदर प्रूफ बन जाता है। दोस्तों, इस कैमरे में आपको स्मार्ट कलर Night Vision का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे रात में ये कलर वीडियो कैप्चर कर लेता है। इसमें आपको ह्यूमन डिटेक्शन का फीचर मिल जाता है, जिससे यदि कोई ह्यूमन एक्टिविटी होती है तो ये कैमरा आपके फ़ोन पर तुरंत नोटिफिकेशन भेज देगा। इसमें आपको ऐप कनेक्टिविटी, क्लाउड Storage और एसडी कार्ड Storage का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों, IP67 rating के साथ ये CCTV camera एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसको चेक कर सकते हैं। इस लिस्ट में चौथे नंबर पे आता है Cubo outdoor wifi CCTV bullet camera. इसका प्राइस है 3500 के आसपास और इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। दोस्तों, क्यूबो हीरो ग्रुप का एक ब्रांड है जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के CCTV camera बनाता है। इसमें आपको एक 2 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है जो आपको 130 degree wide viewing angle provide कराता है और फुल एचडी की वीडियो और इमेज रिकॉर्ड कर लेता है। ये कैमरा डे और नाइट दोनों में ही कलर रिकॉर्डिंग कर लेता है।
इस कैमरे में आपको I P sixty six की रेटिंग मिल जाती है, यानी ये एक all weather condition outdoor camera है। इस कैमरे में आपको मल्टी स्मार्ट जोन का फीचर मिल जाता है, जिससे आप डिफरेंट डिफरेंट जोन को टारगेट कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके अंदर आपको पर्सन डिटेक्शन और Motion Detection का फीचर मिल जाता है, जिससे ये कैमरा यदि कोई मोशन डिटेक्ट करता है तो आपको तुरंत नोटिफाई करेगा। इस कैमरे में आपको स्मार्ट स्पॉटलाइट भी मिल जाती है। इसमें आपको 2-way audio और अलार्म का फीचर भी मिल जाता है, जिससे आप कैमरे के पास खड़े पर्सन से बात कर सकते हैं। इसके अलावा इस कैमरे में आपको SD card storage facility, Qubo app connectivity, cloud storage और वाईफाई एंड ईथरनेट की कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। यानी दोस्तों कुल मिलाकर क्यूबो के CCTV कैमरे में आपको लगभग सभी इंपॉर्टेंट फीचर मिल जाते हैं। तो ये आउटडोर सिक्योरिटी कैमरा एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसको चेक कर सकते हैं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पे आता है M I wireless home security camera. Model number आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। इसका प्राइस है 2600 के आसपास। दोस्तों एम आई की तरफ से ये CCTV camera भी एक अच्छा ऑप्शन है, जिसमें आपको 2 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, जिससे आप 360 डिग्री पैनारोमिक व्यू देख सकते हैं, पैन, टिल्ट और जूम कर सकते हैं और फुल एचडी की वीडियो क्वालिटी और इमेज क्वालिटी रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस कैमरे में इंफ्रारेड एलईडी लाइट लगी है, जिससे ये कैमरा नाइट में भी अच्छी वीडियो क्वालिटी रिकॉर्ड करता है। साथ ही साथ इस कैमरे में आपको human detection, two way calling, work with Alexa and Google Assistant, SD card, cloud storage और M I home app connectivity जैसे इंपॉर्टेंट की फीचर भी मिल जाते हैं। दोस्तों इंडोर सिक्योरिटी के लिए ये CCTV camera एक अच्छा ऑप्शन है, यदि आप चाहें तो इसको चेक कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे आता है TP Link WiFi security camera. Model number आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। इसका प्राइस है 2500 के आसपास। इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। दोस्तों इस CCTV कैमरे की खास बात है, इसके अंदर आपको 3 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, जो ultra high definition video capture कर लेता है। ये कैमरा आपको 360 डिग्री व्यू प्रोवाइड कराता है, जिसमें आप पैन और टिल्ट कर सकते हैं और पूरे कमरे का व्यू ले सकते हैं। इस कैमरे में आपको वॉइस कंट्रोल का फीचर मिल जाता है और इसको आप एलेक्सा और गूगल असिस्टेंट से भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें आपको Build in alarm के साथ साथ 2-way audio का फीचर मिल जाता है, जिससे आप कैमरे के पास बात कर सकते हैं या फिर कोई इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। साथ ही साथ इस कैमरे में आपको human detection, motion detection, advance night mode, Tapo app control, up to two fifty six G B storage support, sound and light alarm और प्राइवेसी मोड जैसे की फीचर भी मिल जाते हैं। तो दोस्तों टीपी लिंक की तरफ से ये इंडोर सिक्योरिटी कैमरा एक अच्छा ऑप्शन है, यदि आप चाहें तो इसको ले सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं नंबर 1 की, लेकिन वहां जाने से पहले यदि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। Best CCTV camera 2023 की लिस्ट में नंबर 1 पे आता है TP Link outdoor WiFi security camera, model number आप अपनी स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं। इसका प्राइस है 4100 के आसपास और इसमें आपको वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। दोस्तों, ये एक टीपी लिंक की तरफ से आउटडोर सिक्योरिटी कैमरा है, जिसके अंदर आपको 4 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आप 2K ultra HD video record कर सकते हैं और इसकी वीडियो क्वालिटी और पिक्चर क्वालिटी वाकई में काफ़ी अच्छी है। दोस्तों, ये एक स्मार्ट CCTV Camera है जिसको आप एलेक्सा और गूगल असिस्टेंट से कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अंदर एक स्टार लाइट सेंसर लगा है, जिसकी हेल्प से ये नाइट में भी अल्ट्रा ब्राइट इमेज कैप्चर करता है। साथ ही साथ इसमें आपको motion detection, human detection, two way audio, Tapo app connectivity, alarm, voice control और लोकल Storage जैसे की फीचर भी मिल जाते हैं। तो दोस्तों, टीपी लिंक की तरफ से ये आउटडोर सिक्योरिटी कैमरा एक अच्छा ऑप्शन है, यदि आप चाहें तो इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस पूरी वीडियो को देखने के बाद अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा CCTV camera आपके लिए बेस्ट है। यदि आप मेरे रिकमेंडेड सीसीटीवी कैमरे को लेना चाहते हैं तो आप उनको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपको कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट में लिखकर मेरे से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें। नमस्कार।